हेलो गाइस, वेलकम बैक. आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आपको ज़्यादा स्कोरिंग वाले आंसर्स को कैसे लिखना है। तो जो सबसे पहले लिखना है वो है कि आपका आंसर जो है वो नीट एंड क्लीन होना चाहिए, साफ सुथरा लिखो, ठीक है। मतलब ज़्यादा काटा पीटी, वो जो कचरे के डब्बे बना देते हैं उसको पूरा काटते हैं गोल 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 गोल, उस पर करते ही जाते हैं, डब्बे बना देते हैं, वो नहीं करना है, ठीक है। साफ सुथरा आंसर कोई भी होगा चेक करने वाला, उसको वो ज़्यादा पसंद आएगा एज कंपेयर टू कि जहाँ बहुत काटा पीटी हो। दूसरा ये भी नहीं करना है कि बहुत ज़्यादा थ्योरी लिख दी हो, दो दो तीन तीन पेजेस की थ्योरी भी देखी है हमने, है ना। तो कंटिन्यूस थ्योरी लिखे जा रहे हैं तो ये भी गलत है, क्योंकि उससे भी ये होता है कि जब उस आंसर को पढ़ा जाता है तो उसमें समझ में आता है कि एक्चुअल आंसर जो था वो आधे ही पेज का था, बाकी के ढाई तीन पेज जो हैं वो घुमा घुमा के लिखे हुए हैं। तो अ, क्योंकि हम सी एस के स्टूडेंट हैं, है ना, बहुत से लोग मैथ्स ब्रांच वाले भी हैं, बायो वाले भी I think to the point ही लिखने की आदत होती है, तो हम बच्चों को जो साइंस वाले हैं वो टू द पॉइंट ही लिख पाते हैं। तो ये हमारा ड्रॉबैक नहीं है, क्योंकि यहाँ पर हमको टू द पॉइंट ही लिखना है। आर्ट्स एंड कॉमर्स वालों को जो है थोड़ा सा गॉड गिफ्ट रहता है कि वो बहुत ज़्यादा एलोबरेट कर करके लिख देते हैं घुमा घुमा के जैसे भी, पर हम नहीं लिख पाते हैं। बट यहाँ पर आपको ये नहीं सोचना है कि मुझे बहुत सारे पेजेस भरना है, क्योंकि अगर आप वर्ड लिमिट भी देखोगे आपके आंसर्स पेपर क्वेश्चन पेपर में, तो उसमें वर्ड लिमिट भी बहुत ज़्यादा नहीं दी होती। तो टू द पॉइंट आंसर लिखेंगे, बट उसमें ज़्यादा स्कोर करना है तो सबसे पहला है कि क्लीन, नीट एंड क्लीन लिखें। दूसरा है कि यदि डायग्राम्स बन सकते हैं, जैसे कि मान लो यूनिक्स का पेपर है और उसमें आपसे आर्किटेक्चर पूछा है, ठीक है, या मान लो सिर्फ फीचर्स भी पूछे तो आप फीचर्स बना दो और उसका आर्किटेक्चर भी बना दो, वो जो कर्नल वगैरह शेल ये सब है वो बना दिया, दो मिनट से ज्यादा नहीं लगेंगे बनाने में। बट जो चेक करने वाला होगा वो देखेगा कि नहीं यार इसने अच्छा लिखा है बच्चे ने, ठीक है। तो यदि डायग्राम पॉसिबल है, जैसे ऑपरेटिंग सिस्टम में पीसीबी का डायग्राम हो सकता है या प्रोसेस स्टेट्स का डायग्राम हो सकता है, तो आप जो भी आपसे पूछ रहे हैं उससे रिलेटेड अगर डायग्राम है तो उसको जरूर बनाओ। उसके बाद में जो आपने थ्योरी लिखी, भले ही बहुत ज़्यादा नहीं लिखी, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जब उसमें लिखे हैं तो उन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के नीचे एक अंडरलाइन ज़रूर कर दो, जो मेन कंसेप्ट है उसके नीचे, ठीक है। अब यदि आपका प्रोग्रामिंग सब्जेक्ट है जिसका पेपर है तो यहाँ आपको सिंटेक्स ज़रूर लिखना, ठीक है। सिंटेक्स की बात जब भी हम करते हैं तो सिंटेक्स जनरली एक लाइन का होता है। हाँ, यदि फंक्शन का सिंटेक्स लिख रहे हो तो दो तीन लाइन का हो सकता है। तो सिर्फ ये जो एक या दो तीन जो लाइंस लिख रहे हो ये पूरा एक नंबर अकेले दिलवाती है आपको, क्योंकि सिंटेक्स पता है मतलब आपका कंसेप्ट क्लियर है। तो सिंटेक्स जरूर लिखो, और यदि पॉसिबल हो तो छोटा सा कोड भी लिख दो।
या एल्गोरिदम लिख दो। जैसे मान लो आपसे लिंक लिस्ट के बारे में पूछा जा रहा है तो लिंक लिस्ट का आपने एक नोड का स्ट्रक्चर ही बना दिया, स्ट्रक्ट नोड करके जो हम बनाते हैं कि उसमें सिंगल सिंगली लिंक लिस्ट है तो एक पॉइंटर वेरिएबल ले लिया, एक डेटा वाला ले लिया, ठीक है, तो ये दो हो गए। डबली थी तो दो पॉइंटर वाले ले लिए, एक डेटा ले लिया, ठीक है। तो ये चीजें हैं कि यहाँ पर आप सिर्फ इतना सा कोड लिखना है स्ट्रक्ट वाला, बट वो क्या शो कर देगी टीचर्स को कि हाँ इसको पता है, ठीक है। एल्गोरिदम लिख दी, बड़ा प्रोग्राम नहीं लिखा लिंक लिस्ट का, नहीं आता अगर तो, और पूछा भी नहीं हो यदि प्रोग्राम, तो हमने एल्गोरिदम लिख दी कि एल्गोरिदम मतलब इसमें कैसे कैसे काम होगा, क्या चीज होगी, तो वो भी आपके मेन कंसेप्ट्स को शो करती है। उसके बाद यदि हम बात करें यूनिक्स के केस में कि जैसे मान लो आपके आ, कुछ थ्योरेटिकल सब्जेक्ट हैं, जैसे यूनिक्स हो गया जिसमें कमांड्स ही है सिर्फ, प्रोग्रामिंग लास्ट में आई होगी शेल स्क्रिप्ट वाली, तो उस केस में क्या होगा कि आप जो कमांड्स हैं वो कैसे काम करती हैं। ऑब्वियसली यूनिक्स में भी टू द पॉइंट ही जाएँगे आपके आंसर्स, क्योंकि कमांड के बारे में पूछा तो कमांड आप लिख दोगे दो तीन लाइन का डिस्क्रिप्शन, फिर उससे और ज़्यादा अगर करें तो आप उसके बारे में जो कमांड के जो ऑप्शंस हैं उनको लिख सकते हो कि इस कमांड में ये ये ऑप्शंस अवेलेबल हैं और ये इस ऑप्शन से ये होगा, ये कैसे सेंसिटिव है, ये कैसे सेंसिटिव नहीं है, जो भी जितनी भी चीज़ें हैं, तो एटलीस्ट आप पांच ऑप्शंस हर कमांड के याद करें, क्योंकि आपको तो बहुत ज़्यादा मिलेंगे। तो यूनिक्स के अगर हम पूरे डिटेल वर्जन की बात करें तो वो एक समुद्र जितना है, जितने सारे ऑप्शंस हैं उसमें, और बहुत ज़्यादा भी याद करके कंफ्यूजन नहीं होगा, तो कम से कम पाँच पाँच आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो आई होप कि आप ऐसे आंसर्स लिखेंगे और आपको स्कोरिंग भी होंगे काफ़ी सारे आपके। और एक चीज़ और बोलूँ कि बहुत सारे लोग देख तो रहे हैं वीडियोस बट चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं, तो ये बहुत गलत बात है। प्लीज़ मेक श्योर कि आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करो और दोस्तों से भी शेयर करो यार। आपकी रिक्वेस्ट में हम वीडियोस लेके आते हैं, आप इतना तो कर ही सकते हैं ना। चलो जल्दी से इसको दोस्तों से भी शेयर करो, अभी सब्सक्राइब करो और मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.